हेलो टेंथ क्लास बच्चों, अब हम करेंगे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस चैप्टर नंबर वन में। बच्चे क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर सेवन या एट तक या तो एमसीक्यू हैं यानी विकल्प वाले हैं, या तो बैलेंस वाले हैं, केमिकल इक्वेशन को बैलेंस करना, समीकरण को सही संतुलित करना। तो बच्चे जितने भी क्वेश्चन बैलेंस वाले हैं वो आप खुद से करेंगे। मैंने आपको क्वेश्चंस दिए भी थे करने के लिए, क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सेवन जो कि बैलेंस वाले हैं, और तीन या चार बच्चों ने मुझको वो चेक भी करवाया या कुछ बच्चों ने मुझसे डाउट भी पूछा। बाकी जो बच गए चालीस या बयालीस बच्चे वो सर्वज्ञानी हैं, तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ जितने भी सर्वज्ञानी हैं उन्होंने खुद से कर लिया होगा। अब बच्चे वो मैं नहीं करवाता, सर्वज्ञानी लोगों को अब मैं क्या करवाऊँ। हाँ खैर बच्चे, मैं ज़्यादा इस पर भाषण नहीं दूंगा, सर्वज्ञानी को बुरा लग जाएगा। आ जाओ वापस से उन क्वेश्चंस पे जो क्वेश्चंस नहीं हुए हैं। क्वेश्चन नंबर वन में बच्चे क्या लिखा हुआ है, which of the statement about the reaction below are incorrect. यानी बच्चे आपको चार ऑप्शन दिया हुआ है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। इन चारों ऑप्शन में से बताना है कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है बच्चे, और आपको ये रिएक्शन दिया हुआ है, रिएक्शन को देखकर ये बताना है क्या हो रहा है, किसका ऑक्सीडाइज हो रहा है, किसका रिडक्शन हो रहा है, कौन रिड्यूस हो रहा है, मतलब ये आपको बताना है। हम ऑप्शन पे जाएंगे ही नहीं, हम पहले खुद से सोचेंगे, समझेंगे, जो उसका आंसर होगा वो आंसर मिल जाने के बाद हम ऑप्शन पे देखेंगे कि वो आंसर किससे मैच कर रहा है। बच्चे यहाँ पे लिखा हुआ है लेड ऑक्साइड, क्या लिखा हुआ है, लेड ऑक्साइड। हिंदी मीडियम वाले टेंशन ना लें, सेम क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि किसका उपचयन हो रहा है, किसका अपचयन हो रहा है। यदि उपचयन हो रहा है तो किस में हो रहा है, अपचयन हो रहा है तो किस में हो रहा है। लेड ऑक्साइड से क्या बन गया, ये लेड बन गया प्रोडक्ट साइड जाते ही। अभिकारक, अभिकारक में क्या था, लेड ऑक्साइड, और उत्पाद में क्या हो गया, लेड हो गया। यानी इसने ऑक्सीजन का ह्रास कर दिया, ऑक्सीजन को हटा दिया, रिमूव कर दिया, लॉस कर दिया।
तो ऑक्सीजन का जब रिमूव होता है, जब लॉस होता है, जब ऑक्सीजन का ह्रास होता है तो क्या होता है, वो रिडक्शन होता है, यानी अपचयन होता है। तो आप क्या लिख, आप क्या कहोगे, आप कहोगे lead oxide, lead oxide is reduced. यहाँ पे क्या हो रहा है बच्चे, इज रिड्यूस्ड, किस में हो रहा है, लेड में हो रहा है, ठीक है, सही है। और कार्बन जो कि अभिकारक साइड सिर्फ कार्बन है, लेकिन उत्पाद साइड, प्रोडक्ट साइड जाते ही क्या बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। यानी कार्बन ने ऑक्सीजन को ले लिया है, गेन कर लिया है, यहाँ पे ऑक्सीजन की वृद्धि हो रही है। जब वृद्धि होती है ऑक्सीजन की, जब ऑक्सीजन का गेन होता है, उसे कहते हैं ऑक्सीडेशन। क्या बोलते हैं, ऑक्सीडेशन, यानी उपचयन। तो आप लिखोगे carbon is oxidised to carbon dioxide, यानी जो कार्बन है वो कार्बन डाइऑक्साइड में उपचयित हो रहा है। क्या हो रहा है, उपचयित। यहाँ पे क्या हो रहा था, यहाँ पे लेड ऑक्साइड लेड में अपचयित, अपचयित हो रहा है। तो बच्चे देखो कौन सा ऑप्शन सही है। ऑप्शन में देखो क्या क्या है। पहला ऑप्शन है lead is get, lead is getting reduced. बच्चे कहेंगे बिल्कुल सही है, जो कि रॉन्ग है, गलत है। ये गलत क्यों है, लेड रिड्यूस नहीं हो रहा है, लेड ऑक्साइड रिड्यूस हो रहा है। किसमें, लेड में। Carbon dioxide is getting oxidi-, oxidised, गलत, बिल्कुल गलत बच्चे। यहाँ पे कार्बन ऑक्सीडाइज हो रहा है, देखो कार्बन ऑक्सीडाइज हो रहा है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्साइड ऑक्सीडाइज हो रहा है। किसका उपचयन हो रहा है, कार्बन का उपचयन हो रहा है, ना कि कार्बन डाइऑक्साइड का उपचयन हो रहा है। लेड ऑक्साइड, हाँ थर्ड क्या है, C, carbon is getting oxidise, हाँ ये बिल्कुल सही है, यहाँ पे कार्बन का ऑक्सीडेशन हो रहा है। Lead oxide is getting reduced, ये भी बिल्कुल सही है। तो क्योंकि यहाँ पे लेड ऑक्साइड का देखो क्या हो रहा है, रिड्यूस, रिडक्शन हो रहा है, यानी अपचयन हो रहा है। तो बच्चे इसमें ऑप्शन सी और ऑप्शन डी दोनों सही हैं, ए और बी गलत है। तो इसमें बताना है कौन सा इनकरेक्ट है, क्वेश्चन पे ध्यान देना कौन सा इनकरेक्ट है, सही नहीं, कौन सा गलत है। तो ए और बी गलत है, यानी फर्स्ट ऑप्शन क्या है, गलत है। सेकेंड ऑप्शन में क्या है, ए और सी, जो कि ए तो चलो ठीक है गलत है, लेकिन सी वाला सही है तो ये गलत हो जाएगा। थर्ड में क्या है बच्चे, ए बी एंड सी, ये भी गलत है, ऑल ये भी गलत है। तो कौन सा ऑप्शन आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा बच्चे, फर्स्ट ऑप्शन आएगा। फर्स्ट ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, ए और बी, यानी ए भी गलत है और बी भी गलत है, ठीक है। ऐसे ही बच्चे हिंदी मीडियम में भी देखो, मैं हिंदी मीडियम बार बार नहीं लाऊंगा, कुछ क्वेश्चन मैं हिंदी मीडियम से करवाऊंगा, कुछ क्वेश्चन मैं इंग्लिश मीडियम से करवाऊंगा, लेकिन, लेकिन समझाऊंगा दोनों मीडियम में। तो ये मत सोचना कि सर बार बार मुझको क्वेश्चन दिखाएंगे। देखो बच्चे क्वेश्चन तो वही है, बस यहाँ पे ट्रांसलेट कर दिया है। नी, नीचे दी गई अभिक्रिया में, अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन असत्य है, कौन सा गलत है? तो बच्चे ए और बी गलत है। यहाँ पे वही सेम लिखा हुआ है, सीसा अपचयित हो रहा है जो कि गलत है। सीसा अपचयित नहीं हो रहा है बल्कि लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है। कार्बन डाइऑक्साइड उपचयित हो रहा है जो कि गलत है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड नहीं हो रहा है उपचयित, कार्बन अपचयित उपचयित हो रहा है। कार्बन उपचयित हो रहा है ये सही है, लेड ऑक्साइड अपचयित हो रहा है ये सही है। तो ऑप्शन ए और बी दोनों गलत है, यानी फर्स्ट ऑप्शन आपका आएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू आओ यहीं से पढ़ते हैं, पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा हुआ है F E two O three plus two aluminium, product side है, उत्पाद साइड है aluminium oxide A L two O three, aluminium oxide और टू एफ ई। ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है? तो बच्चे ये आपको बताना है कौन सा रिएक्शन है। इंग्लिश मीडियम वाले भी ध्यान दें, बातों को समझो, ठीक है। अपनी बुक को ओपन करो, उसमें भी सेम क्वेश्चन है, इंग्लिश हिंदी पे मत जाओ, कंसेप्ट को समझो। तो ऊपर दी गई रिएक्शन में किस प्रकार का है? संयोजन अभिक्रिया, सुनो, संयोजन अभिक्रिया यानी कॉम्बिनेशन रिएक्शन है, या द्विविस्थापन अभिक्रिया यानी डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, या वियोजन अभिक्रिया यानी डिकम्पोजिशन रिएक्शन है, या विस्थापन अभिक्रिया यानी डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। तो इन चारों में से कौन सा रिएक्शन है ये आपको बताना है। तो बच्चे आओ क्वेश्चन को समझते हैं, रिएक्शन को पहले हम देखेंगे। बच्चे यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे कौन था? फेरिक ऑक्साइड। कौन था बच्चे? Ferric oxide, F E two O three. यहाँ पे देखो प्रोडक्ट साइड क्या हुआ, आयरन अलग हो गया, आयरन अलग हो गया। क्यों अलग हुआ? क्योंकि यहाँ पे जो ऑक्साइड था इसके साथ कौन आ गया? एल्यूमिनियम, यानी एल्यूमिनियम पे यहाँ पे अटैक कर दिया। आपको साफ साफ दिख रहा है, आपको साफ साफ दिख रहा है जो एल्यूमिनियम है वो आयरन को हटा दिया, डिस्प्लेस कर दिया। तब देखो आयरन अलग हो गया और जो एल्यूमिनियम है वो ऑक्सीजन के साथ आकर जुड़ गया, A L two O three. बच्चे याद करो, यदि अब भी आप नहीं समझ पाए इसका मीनिंग, आपने वीडियो नहीं देखा है, आप सर्वज्ञानी हैं और सर्वज्ञानी को मैं बार बार वही बात नहीं समझा सकता। जिन बच्चों ने डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का अच्छे से वीडियो देखा है उनको कोई डाउट नहीं होगा। कोई डाउट होगा भी तो अब ज़रूर आ गया होगा याद, जब मैंने अभी याद उनको करवाया। लेकिन जिनको अब भी डाउट है तो मैं प्रणाम करता हूँ और कहता हूँ आप सर्वज्ञानी हैं, आपसे मैं उम्मीद ही नहीं करता। बच्चे कह रहे होंगे कि सर आज क्यों ताने मार रहे हैं, क्यों क्या हुआ सर को? बच्चे सर को कुछ नहीं हुआ, सर को बस कुछ बातें बुरी लगी। मैं काम डेली बहुत ही मन से करवाता हूँ, लेकिन एक दो काम देता हूँ आपको, मतलब इतने बेशरम हो, कोई चेक नहीं करवाता, कोई नहीं पूछता सर ये काम मुझसे नहीं हुआ एक बार समझा दो, या ये काम मेरा हो गया लो चेक कर लो। सिर्फ तीन चार बच्चे हैं जिनमें से दो या तीन बच्चियाँ हैं और एक दो लड़के हैं, मुश्किल से चार बच्चे हैं या तीन बच्चे जो काम करते हैं और चेक करवाते हैं। एक दो तो ऐसे ही बस मज़े लेते हैं। हाँ बच्चे मज़े नहीं लेने, इससे अच्छा ना ही पूछो। कुछ होते हैं फालतू की बातें करेंगे, सर ये करना है वो करना, अरे जो करवा रहा हूँ तुम चेक करवाए नहीं, तुमने दिखाया मुझको नहीं दिखाया। मैंने बैलेंस क्वेश्चन, मैंने बच्चे क्वेश्चन को बैलेंस करने के लिए दिया था, आज तक सिर्फ तीन या चार बच्चों ने चेक करवाया। एक वंशिका है, एक काजल है, या एक करमवीर, कभी कभी वो भी चेक करवाता है, कभी पूछता है बस। ये दो तीन बच्चे मुझसे थोड़ा इंटरेक्शन में हैं, पूछते रहते हैं, बाकी तो कुछ करना ही नहीं। चलो मैं तो अपना ड्यूटी निभाऊंगा ही, मेरा, मैं टीचर हूँ, मेरा काम है पढ़ाना, मैं तो पढ़ा दूंगा। लेकिन तुम्हारा ये जो गुण देख रहा हूँ ना बच्चे, ये जो एटीट्यूड है ना घमंड, ये किसी काम का नहीं बच्चे, कोई काम का नहीं है ये एटीट्यूड या घमंड। आप कह रहे हो सर कहाँ से एटीट्यूड आ गया, बिल्कुल आ गया बच्चे। आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, आपसे कह रहा हूँ काम किया करो, मुझको काम चेक करवाओ जो भी देता हूँ। मैंने तीन क्वेश्चन दिए, आज तक किसी ने चेक नहीं करवाया बैलेंस वाले, इसका मतलब सब सर्वज्ञानी है। खैर मैं तो सिंपल समझा दूंगा, अब कहो सर दोबारा समझाओ, नहीं मुझसे नहीं हो पाएगा बच्चे। ये कौन सा रिएक्शन है? ये है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। क्यों है डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन? क्योंकि जो एल्यूमिनियम है वो हाईली रिएक्टिव है, वो आयरन को हटा दिया, साफ साफ दिख रहा है, और ऑक्साइड के साथ खुद, खुद आकर जुड़ गया। जब ऐसा होता है तो उसे कहते हैं डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन। हिंदी में क्या कहते हैं? हिंदी में कहते हैं विस्थापन अभिक्रिया। तो डी ऑप्शन आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आ जाओ बच्चे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे क्या लिखा हुआ है? जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं वो अपने बुक को ओपन कर लें और वहाँ से मैच करेंगे। क्वेश्चन का मीनिंग बिल्कुल सेम है, ये नहीं सोचोगे सर इंग्लिश में हिंदी में क्या होगा, ये सब ऑप्शन वाले क्वेश्चन है, आपको बिल्कुल समझना है बस।
लौह चूर्ण यानी बच्चे आपको लेना है आयरन की फीलिंग्स, आयरन की फीलिंग्स यानी जो बुरादे होते हैं लोहे के छोटे छोटे कड़, लोहे को बिल्कुल पाउडर की तरह पीस दो, चूरन उसका पाउडर। लोहे की चूरन पर तनु हाइड्रोक्लोरिक, तनु का मीनिंग यानी बच्चे dilute hydrochloric acid H C L, किसकी बात हो रही है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल H C L, hydrochloric acid से क्या होता है? सही उत्तर पर निशान लगाइए। आपको क्या करना है बच्चे, मेरी बात सुनो, आओ इसको एक बार मैं इंग्लिश मीडियम से भी पढ़ लेता हूँ, बच्चे कहीं कंफ्यूजन ना हो तो इसलिए मैं करवा रहा हूँ। देखो बच्चे, काम की बात पूछोगे ना या काम करके दिखाओगे, आपकी नीयत सही रहेगा। मैं बहुत ही प्यार से करवाता हूँ काम, हज़ार बार करवाऊँगा, मैं कभी थकता नहीं काम करवाने से, लेकिन सामने वाला बच्चा पढ़ने वाला होना चाहिए। ये फालतू की चीज़ें, हाँ, ना ही काम करोगे ना ही चेक करवाओगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। अब स्कूल खोलेंगे, पूछूँगा चैप्टर नंबर वन से करवाना शुरू करूँ या चैप्टर नंबर आगे से जो हो चुका है उसको रहने दो। सारे बच्चे कहेंगे सर चैप्टर नंबर वन से करवा दो दोबारा से, हमें नहीं आया समझ में। क्यों नहीं आया? क्यों नहीं, उन्होंने देखा ही नहीं, झूठ बोलेंगे क्लास में। Chapter number, question number three, question number three में क्या है बच्चे? What happen when dilute hydrochloric acid is added to iron fillings. क्या होगा जब डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड को ऐड किया जाएगा, मिलाया जाएगा, किसमें? लोहे के चूर्ण में, लोहे के पाउडर में, आयरन के फिलिंग्स में। टिक द करेक्ट आंसर, आपको करेक्ट आंसर पे टिक लगाना है। तो आ जाओ, हमें क्या लेना है? लोहे का चूर्ण, यानी एक ही बात है, एफ ही कहेंगे, चाहे लोहा हो चाहे लोहे का पाउडर, क्या वो एफ ई से पी बी हो जाएगा? नहीं, वो एफ ही रहेगा। प्लस इसको किसमें ऐड करना है? इसको ऐड करना है हाइड्रोक्लोरिक एसिड में, H C L dilute. Dilute पे कंफ्यूज मत होना, तनु, तनु का मीनिंग होता है जिसमें पानी ज़्यादा हो और एसिड के अमाउंट कम हो, H C L hydrochloric acid. अब हमसे पूछ रहा है क्या होगा, तो बच्चों देखो मेरी बात सुनो, बहुत ही आसान रिएक्शन है, बहुत ही आसान रिएक्शन है, मेरी बात सुनो ध्यान से। ये जो होता है ना आयरन, देखना आप अपने सक्रियता श्रेणी में जाकर, बहुत ही अच्छे से वीडियो को बताया है, सक्रियता श्रेणी यानी एक्टिविटी सीरीज। जिन बच्चों को नाम ही नहीं पता या नाम सुना ही ना हो, उनसे मैं हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन करता हूँ कि आप सर्वज्ञानी हैं, आपसे मैं बहस नहीं करूँगा। जिन बच्चों ने नाम सुना है तो बच्चे आप वीडियो देखना, मैंने वीडियो डाला हुआ है और मैंने समझाया हुआ है सक्रियता श्रेणी क्या होता है, एक्टिविटी सीरीज क्या होती है।
तो उसमें साफ साफ दिखेगा आपको, ये जो एफ ई है, ये जो आयरन है, ये लिस्ट में ऊपर होता है और ये जो हाइड्रोजन है ये नीचे होता है। यानी जो एफ ई है वो हाई रिएक्टिव है, इसका क्रियाशील ज़्यादा है, इसका सक्रियता ज़्यादा है, ये ज़्यादा सक्रिय है, ये ज़्यादा एक्टिव है, ये ज़्यादा रिएक्टिव है। ये जो हाइड्रोजन है ये कम रिएक्टिव है, कम सक्रिय है, कम क्रियाशील है, कम रिएक्टिव है। तो बच्चे हाई रिएक्टिव वाला कम रिएक्टिव वाले को डिस्प्लेस कर देगा, इसको हटा देगा, इसको रिमूव कर देगा। और ये जो H है ये अलग हो जाएगा। तो H अलग होके क्या बन जाएगा? क्या H बन जाएगा? नहीं, H कभी भी सिंगल एटम में एग्जिस्ट नहीं करता, ये डाई एटॉमिक गैस है। तो H2 बन जाएगा। प्लस में क्या बचेगा? ये जो Fe है ये क्लोरीन पे जाकर खुद अटैच हो जाएगा और यहाँ बनाएगा F E C L two. क्या बनाएगा? F E C L two. मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, क्योंकि जगह नहीं है लिखने के लिए, मैं यहाँ पे साफ साफ लिख रहा हूँ। F E plus H C L बनेगा F E C L two plus H two gas. मेरी बात समझे? एफ ई, बच्चे कहेंगे सर जैसे ये एच हट गया, यहाँ पे आकर एच टू बन गया, ये तो समझ में आ गया क्योंकि लो रिएक्टिव है। अब ऐसे भी जब भी हाइड्रोजन अलग होगा तो हमेशा एच टू ही बनता है, सिंपल एच नहीं बनता। लेकिन सर ये आपने एफ ई सी एल आपको लिखना चाहिए था, आपने एफ ई सी एल लिखते तो ठीक रहता, आपने F E C L two क्यों लिखा? तो ये जो क्वेश्चन पूछेंगे मूर्ख ही पूछेंगे। देखो मेरी बात सुनो, एफ ई की वैलेंसी टू और सी एल की वैलेंसी वन, सी एल की वैलेंसी, रुको, सी एल की वैलेंसी वन करो आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, क्या आएगा? तो बच्चे ये आएगा F E C L two, F E C L two, तो वही मैंने लिखा है, ठीक है। तो ये बातें बच्चे बार बार आपके मन में सवाल ऐसे नहीं आने चाहिए क्योंकि अच्छे से हो चुका है ये। अब बच्चे देखो, आप कहोगे सर ये तो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो रहा है। बिल्कुल बच्चे डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन नहीं होगा। खैर हमें यहाँ पे ये नहीं बताना कौन सा रिएक्शन है, हमें बताना है क्या हो रहा है रिएक्शन में। तो बच्चे आओ क्वेश्चन के ऑप्शन को देखते हैं। पहला ऑप्शन है hydrogen get, hydrogen gas and iron chloride are produced. तो बिल्कुल सही है, यही हमारा देखो हमारा पहला ही आंसर बिल्कुल सही है, हमारा पहला ही ऑप्शन मिल गया। आप बताओ हाइड्रोजन गैस निकल रहा था? बिल्कुल निकल रहा था। आप याद करो, इसको वीडियो के साथ पीछे ले जाना, देखना। और क्या निकल रहा था वहाँ से? F E C L two, F E C L two. तो बच्चे इसको बोलते हैं आयरन क्लोराइड। क्या बोलेंगे? आयरन क्लोराइड आर प्रोड्यूस. क्या ये प्रोड्यूस हो रहे हैं? बिल्कुल प्रोड्यूस हो रहे हैं। तो हमारा पहला ऑप्शन सही है, बाकी के तीन ऑप्शन गलत हैं। आप इसको पढ़ के देखना खुद से, तीनों ऑप्शन गलत होंगे। तो हिंदी मीडियम में भी यही, यही, यही होगा। क्या होगा? हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड का निर्माण होगा। तो तीसरे का ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्यों सही है आपको मैंने रीजन दिखा दिया, आपको मैंने पूरा अच्छे से रिएक्शन समझा दिया। क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाओ, क्वेश्चन नंबर फोर पे आ जाओ। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या लिखा हुआ है, what is balance chemical equation, यानी संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है। संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है, रासायनिक समीकरण को संतुलित करना, करना क्यों आवश्यक है। Why do need to balance a chemical equation, chemical equation को बैलेंस करना क्यों जरूरी है। तो इसका आंसर भी मैंने आपको दिया था स्टार्टिंग में, जब हम बैलेंस अ केमिकल इक्वेशन का फर्स्ट टॉपिक कर रहे थे, जिसमें मैंने आपको समझाया था कि स्केलेटल केमिकल इक्वेशन क्या होता है, यानी असंतुलित केमिकल समीकरण, असंतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है। उसके बाद किया था संतुलित रासायनिक समीकरण क्या होता है। उसके बाद हमने किया था हम संतुलित समीकरण को, हम किसी भी समीकरण को संतुलित क्यों करते हैं, किसी भी इक्वेशन को हम बैलेंस क्यों करते हैं। तो बच्चे बार बार मैं वही चीज़ नहीं बताऊंगा, बस मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। इसका आंसर आप खुद से लिखेंगे, क्योंकि मैंने इसका आंसर लिखवा रखा है बहुत ही पहले, उस वीडियो में आपने देखा होगा, वहाँ से जाके आप लिख सकते हैं। मैं आपको समझाऊंगा। पहली बात तो केमिकल इक्वेशन क्या होता है, इसका डेफिनेशन सुन लो। किसी भी इक्वेशन में या किसी भी रासायनिक समीकरण में यदि अभिकारक के हर एक तत्व की परमाणु संख्या उत्पाद में हर एक तत्व के परमाणु की संख्या दोनों बराबर हों, यानी जो तत्व अभिकारक साइड है उसके जितने भी परमाणु संख्या हैं उन तत्व के परमाणु संख्या उत्पाद साइड भी बराबर होनी चाहिए, उसे बोलेंगे, तब जाके उसे बोलेंगे संतुलित रासायनिक समीकरण। इंग्लिश मीडियम के बच्चे सुने, यदि रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड हर एक एलिमेंट में हर एक एलिमेंट का एटम नंबर सेम होगा, उसे बोलेंगे balance a chemical reaction, balance a chemical reaction. ठीक है, फिर से सुनो इंग्लिश मीडियम में, if in a chemical equation number of atoms of all element in the reactant side is equal to the number of atoms of all element in the product side, then we can say that the chemical equation is balanced. तब हम जाकर कह सकते हैं कि जो केमिकल इक्वेशन है वो क्या है, बैलेंस है। हम क्यों करते हैं बैलेंस, हम किसी भी रासायनिक समीकरण को क्यों संतुलित करते हैं, इसका भी आंसर सुनो। Law of conservation of mass के अकॉर्डिंग द्रव्यमान, द्रव्यमान संरचना नियम के आधार पे हम किसी भी रासायनिक समीकरण को संतुलित करते हैं। क्या कहता है ये नियम, क्या कहता है ये लॉ? ये लॉ कहता है कि उत्पाद साइड और अभिकारक साइड यानी रिएक्टेंट साइड और प्रोडक्ट साइड, हर एक तत्व के परमाणुओं की संख्या, हर एक एलिमेंट के एटम्स की संख्या बराबर होने चाहिए। तो हम law of conservation of mass के तहत इसको बैलेंस करते हैं। यानी मास ना ही क्रिएट हो सकता है, ना ही डिस्ट्रॉय हो सकता है, द्रव्य ना ही निर्माण हो सकता है, ना ही इसको ख़त्म किया जा सकता है। रिएक्टेंट का मास हमेशा प्रोडक्ट के मास के बराबर होगा। अभिकारक का मास, अभिकारक का द्रव्यमान हमेशा, हम्म, उत्पाद के द्रव्यमान के बराबर होगा। तो बच्चे इस प्रकार ये हमारा question number three, sorry question number कौन सा था ये, क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट होता है। आप यदि ये सोचते हो सर सारे क्वेश्चन लिख के देंगे मुझको, तो बच्चे ये सब मुझसे नहीं होगा, मैं आपको समझाऊंगा, मैं समझाने में विश्वास रखता हूँ, लिखने का काम भी मैंने करवाया है, तो वीडियो आप देखें। आपने नो-, जिन बच्चों ने नोट्स शुरू से लेके अंत तक किया बनाया हुआ है उन बच्चों को तो कोई दिक्कत नहीं होगी, वो अपने नोट्स में से इसका आंसर लिख लेंगे। खैर क्वेश्चन नंबर जो बच्चे फाइव है, क्वेश्चन नंबर फाइव मैं नहीं करवाऊंगा, क्योंकि इसमें आपको क्या करना है, समीकरण को पहले तो इक्वेशन के रूप में लिखना है, उसके बाद इसको बैलेंस करना है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव नहीं करवाऊंगा, ये मैंने पहले करवा दिया है, आपको क्वेश्चन दिए थे, जिन बच्चों ने मुझसे पूछे थे उनको मैंने समझा दिया, और, और जिन बच्चों ने मुझसे पूछा था उस टाइम, उस टाइम जैसे वंशिका, नमन, सॉरी काजल, काजल, वंशिका, व, ये, अ, कैलाश, एक दो बच्चे और थे, ठीक है, न, करमवीर, ये चार बच्चे ऐसे हैं जो काम मुझसे पूछते रहते हैं। तो इन बच्चों में से आप मुझको बच्चे कितनी बार पूछ लो, मैं आपको समझा दूंगा। ये बैलेंस वाले क्वेश्चन मैं आपको करवा दूंगा यदि आपसे अब भी नहीं हुआ। बाकी के बच्चे सर्वज्ञानी हैं, उनसे मैं तो उम्मीद ही करता हूँ, उनका, उनका हो गया होगा, वो क्या पूछेंगे, उनका तो हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव Question number six, question number seven, ये आपका काम था करने को, आपको मैंने काम दिया था आज से पंद्रह या बीस दिन पहले, तो I hope आप लोगों ने कर लिया होगा। Question number eight, question number जो एट है बच्चे, ये भी बैलेंस वाला ही क्वेश्चन है, ये भी मैं आपको नहीं करवाता लेकिन करवाना पड़ेगा क्योंकि इसमें आपको बैलेंस के साथ साथ ये भी बताना है किस टाइप का रिएक्शन है। तो क्वेश्चन नंबर एट करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। बाकी क्वेश्चन नंबर सेवन तक कंप्लीट हो चुका है मेरी तरफ से। बैलेंस वाले क्वेश्चन को छोड़ के और बाकी कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई दो राय नहीं कि मैं नहीं बताऊंगा, बिल्कुल बताऊंगा बच्चे, एक बार नहीं कई बार बताऊंगा। लेकिन बच्चे मुझको वही बच्चे पसंद हैं जो डेली का काम डेली करते हैं और डेली की बात डेली पूछते हैं। ये नहीं कि एक महीना पहले का सिलेबस उठाकर कहो सर हमको ये दोबारा समझा दो, इतना टाइम बच्चे मेरे पास नहीं है। टाइम मेरे पास है, बहुत है, किसके लिए? जिनकी नीयत, नीयत अच्छी है, जो बच्चे पढ़ने वाले हैं उनके लिए मैं अपना भी काम छोड़ दूंगा, लेकिन उनके लिए बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा जो फालतू बकवास करते हैं, सिर्फ टाइम पास करते हैं। टाइम पास करने वाले बच्चे मुझको पसंद नहीं। मजबूरी है तो पढ़ाऊँगा, लेकिन डाउट उन्हीं को बताऊंगा जो काम करते हैं। खैर नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे।